बोलो भगवान परशुराम की। हमारे जयपुर शहर में जो भगवान गोविंद देव जी की पावन नगरी में भगवान परशुराम जी के आशीर्वाद से आयोजित हो रहे इस ब्राह्मण महापंचायत में लाखों की संख्या में देश से, प्रदेश से, हमारे राजस्थान की गांव ढाणियों से पधारे हुए मातृशक्ति हमारे सभी विप्र बंधुओं का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। मंच पर विराजमान हमारे संत समाज के चरणों में साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हुए ब्राह्मण समाज के इस अभूत अभूतपूर्व आयोजन में आशीर्वाद देने पधारे, इसके लिए मैं इन सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। साथियों, इस आयोजन की कल्पना जब विप्र सेना प्रमुख ने करी तो हम लोगों ने जब स्थान का चयन किया तो हमें सबसे छोटा स्थान विद्याधर नगर स्टेडियम मिला, जो जयपुर का सबसे बड़ा स्थान कहलाता है। जब हमने इसका अवलोकन किया तो सुनील जी बोले ये तो छोटा पड़ेगा भाई साहब। मैंने कहा जयपुर में इससे बड़ा स्थान है भी नहीं। तो साथियों, आपकी जो ताकत है जो आज राजस्थान में आपने एकत्रित होकर के ये जयपुर के अंदर दिखाई है, इस ताकत का जो संबल है वो हमारे ब्राह्मण हितों की रक्षा के लिए हर उस गांव ढाणी के ब्राह्मण को ताकत प्रदान करेगा जो गांव में एक घर दो घर बना करके रह रहा है। वो आज अपने आप को असुरक्षित नहीं समझेगा, वो ये समझेगा कि मेरे साथ में लाखों ब्राह्मणों की ताकत लेकर के जयपुर के अंदर ब्राह्मण संगठन ब्राह्मण महापंचायत खड़ी है। इस ब्राह्मण महापंचायत का उद्देश्य यही है कि जो हमारे ब्राह्मण दूर सुदूर रह रहे हैं, गांव में, ढाणियों में, तहसीलों में रह रहा है, वहाँ वो किसी भी तरह से अपने आप को असुरक्षित महसूस नहीं करे। हर ब्राह्मण के पीछे ये पूरी पंचायत खड़ी है। हमारे ब्राह्मण समाज का हमने एक ही ध्येय नारा रखा है, एक सबके लिए, सब एक के लिए। इसी का पालन करते हुए आज हम लोगों ने ये इतना एकत्रित किया है। ये तो शुरुआत है। राजस्थान में ये 75 साल हमारे आज़ादी को हो गए हैं। इस 75 साल के दौरान में ब्राह्मणों का इससे अभूतपूर्व आयोजन नहीं हुआ है अभी तक। आज इस आयोजन के अंदर हर ब्राह्मण ने जो अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है, मातृशक्ति ने उपस्थिति दर्ज कराई है, उसके लिए मैं सबका हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं। हमारे गौड़ सनाढ्य फाउंडेशन के जो जिला से लेकर के गांव तहसील तक के जो सदस्य थे, जिला अध्यक्ष, कार्यकर्ता जो हमारे आए हैं, उन सबका मैं हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं। इस आयोजन में पहला सृजन जो किया वो हमने सुनील जी के साथ मिलकर यही किया कि जितने भी राजस्थान में ब्राह्मण संगठन हैं, जितने भी ब्राह्मण कार्यकर्ता थे, सभी को साथ लेकर के इस आयोजन को मूर्त रूप दिया गया, जिसकी परिणति ये है कि इस आयोजन की अभूतपूर्व सफलता कि अभी तक तो जितने यहाँ मौजूद हैं उससे लगभग दो तिहाई भाग तो अभी सड़कों पे चल रहा है। और इस आयोजन की सफलता के लिए विप्र सेना और समस्त राजस्थान में कार्यरत ब्राह्मण संगठन, ब्राह्मण कार्यकर्ताओं का मैं हार्दिक धन्यवाद देता हूं, आभार व्यक्त करता हूं और सभी पधारे का हार्दिक स्वागत।